Hello guys, welcome back to food and health.
Food and health.
यूँ तो paneer खाना हम सबको बहुत पसंद होता है और paneer की बहुत सारी वैरायटीज़ हैं जिस तरह से paneer को प्रिपेयर किया जाता है। लेकिन जो आज मैं रेसिपी लेकर के आई हूँ ये थोड़ी सी डिफरेंट है, लेकिन खाने में बहुत ज़बरदस्त है और बनाने में बेहद आसान। तो इसको स्टार्ट करते हैं। बनाने से पहले मेरी रिक्वेस्ट है, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक शेयर करें और चैनल पे अगर नए हैं तो उसे सब्सक्राइब करें। तो चलिए ये mouth watering soft and spongy paneer के कोफ्ते बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इनको बनाने के लिए सबसे पहले हमें paneer लेना है। paneer लेना है 200 ग्राम्स और उसको क्रम्बल कर लेना है अच्छे से, फोक की हेल्प से उसको क्रश कर लेना है, मैश कर लेना है बहुत अच्छे से, कोई लंप ना रहे उसमें और एकदम फाइन हो जाए। उसके बाद इक्वल क्वांटिटी में around four to five boiled potatoes लेना है, एक दो कम या ज़्यादा भी हो जाएगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। और उसको भी अलग से पहले मैश कर लीजिए और फिर paneer में ऐड कर दीजिए। अब इसके बाद हम दोनों को ही इनको बहुत अच्छे से मैश करना है और फिर इसके बाद थोड़ी सी एक से दो medium size की अनियन को चॉप करके मिलाना है और हरा धनिया भी ऐड कर देना है। इसके बाद कुछ स्पाइसेस हैं जो हमें इसमें ऐड करने हैं, तो वो इस तरह से हैं। हाफ़ टी स्पून Garam Masala, half tea spoon saunf powder, half teaspoon carom seeds यानी कि अजवाइन, उसको थोड़ा क्रश करके डाल दें, one teaspoon roasted cumin powder और half teaspoon chilli flakes, one teaspoon salt जाएगा और half teaspoon red chilli powder, one teaspoon थोड़ा सा हल्दी powder, one teaspoon coriander powder and one teaspoon green chilli and ginger. इसके बाद इन सारे मसालों को डाल करके एक बहुत अच्छा सा मिक्स देना है और एक स्मूथ डो प्रिपेयर कर लेना है। तो इसके मिक्सिंग में ये सब चीज़ें डाल करके इसको बहुत अच्छे से प्रिपेयर करना है और सारे ही मसाले एक बहुत अच्छा सा फ्लेवर देंगे हमारे कोफ्तों को, paneer के कोफ्तों को। और ये सब चीज़ें इस तरह से जाएंगी और उसके बाद पहले फोक की हेल्प से और उसके बाद फिर हैंड की हेल्प से इनको बहुत अच्छे से मिक्स कर। paneer को, आलू को और सारे मसालों को बहुत अच्छे से मिक्स करना है ताकि सारे मसाले अच्छे से बिल्कुल हर जगह पहुंच जाएं और अच्छे से हमारा डो प्रिपेयर हो जाए। लेकिन अभी हमें इसमें एक बाइंडिंग एजेंट डालना है, वो है थ्री टेबल स्पून बेसन। इससे बहुत अच्छी स्मूथनेस आएगी हमारी डो पे और बहुत अच्छी बाइंडिंग होगी, क्योंकि हमें इस डो को इक्वल साइज़ की बॉल्स में, कोफ्तों में डिवाइड करना है, तो इसलिए हमारा जो डो है वो बहुत अच्छे से प्रिपेयर होना चाहिए। तो इस तरह से अब मैं हाथ की हेल्प से इसको स्मूथ एकदम बना लूँगी। बस थोड़ी दो तीन मिनट इसको मैश करने में लगती है और ये एकदम से प्रिपेयर हो जाता है।
उसके बाद एक बहुत ही इंटरेस्टिंग सा स्टेप है इस रेसिपी का, वो है एक बर्निंग कोल को लेना है, उसको अच्छे से जला करके एक कटोरी बीच में सेट करके छोटी सी, और उसमें वो बर्न कोल को रख देना है, उस पर ऑयल ड्रिजल करके और उसे कवर कर देना है। इससे हमारे कोफ्तों में स्मोकी फ्लेवर आ जाएगा और ये बहुत टेस्टी लगेंगे। इसको हम साइड में कर देंगे। इतने हम दूसरी प्रिपरेशन कर लेते हैं जो हमें बाकी की करनी है। उसके लिए मुझे एक पेस्ट प्रिपेयर करना है जिसमें मैंने दो medium साइज़ के अनियन और दो medium साइज़ के टोमेटोज़ को ले लिया है और एक ग्राइंडिंग जार में उनको ट्रांसफ़र करके एक पेस्ट प्रिपेयर करके साइड में रख दिया है। फिर कुछ लहसुन की कलियाँ, थोड़ा सा अदरक का टुकड़ा और एक या दो ग्रीन चिली। चिलीज़ का ध्यान रखें क्योंकि हमने कई स्टेप में चिली ऐड की है, रेड भी है, नॉर्मल वाली भी है, कश्मीरी भी है और ये ग्रीन वाली भी है, तो इसलिए ध्यान से अपना पेस्ट बना के उसको रख ले। इस बीच में हम देखेंगे 10 से 15 मिनट में हमने ये स्मोक ख़त्म हो जाएगा, उसको रिमूव कर देना है कटोरी को जो लगाया था कोल को, और उसके बाद इस डो को हम एकदम स्मूथ बॉल्स में प्रिपेयर कर लेंगे। तो अपने हैंड्स को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कीजिए और उसके बाद इक्वल साइज़ की बॉल्स बना लीजिए। ईज़िली बन जाते हैं, ज़्यादा हैंड्स पे स्टिक भी नहीं होते हैं। उसके बाद हमारे पास दो ऑप्शन हैं। अगर आप हेल्थ कॉन्शियस हैं और थोड़ा ऑयली कम चाहते हैं तो आप इनको अप्पे पैन में फ्राई कर लीजिए या फिर आप इनको ऑयल में डीप फ्राई कर लीजिए। दोनों ही तरीके से ये बहुत टेस्टी बनते हैं। तो मैं इसको शैलो फ्राई करूँगी अप्पे पैन में। तो थोड़ा सा ऑयल ड्रिजल कर दीजिए और सारी बॉल्स को उस पर प्लेस कर दीजिए। थोड़ी देर ढक के पकाना है और उसके बाद फिर इसको मैं लिड हटा करके कुक करूँगी। तो ये बॉल्स बहुत प्यारा कलर ले लेती हैं और इनको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है, हार्डली टेन मिनट्स में ये कुक हो जाती हैं। तो इनको इस तरह से सेट कर दीजिए अपने पैन में और इनको अच्छे से एकदम जब तक इन पे गोल्डन ब्राउन कलर आ जाए तब तक इनको सेक लीजिए। ये देखिए बहुत अच्छे से सिकने तैयार हो गई हैं। अब मैं इनको टर्न कर दूंगी और हर तरफ से इन पे एक कोटिंग आ जाएगी और इनकी जो आउटर लेयर है वो थोड़ी फर्म हो जाएगी, जिसकी वजह से वो ग्रेवी में घुलेगी नहीं। तो इसलिए इसको बहुत अच्छे से रोस्ट कर लेना है धीमी आंच पे। आपकी जो फ्लेम है वो बहुत तेज़ नहीं होनी चाहिए और बहुत ही प्यारा सा कलर आ जाता है। और इसको आप स्नैक्स की तरह भी खा सकते हैं, चटनीज़ के साथ, सॉस के साथ, वो ऐसे भी बहुत अच्छे लगते हैं। लेकिन हम इसकी बना रहे हैं ग्रेवी। तो इसके बाद हम चलते हैं नेक्स्ट स्टेप की तरफ। ये मेरे सिक गए हैं अच्छे से। अब मैंने इनको एक एक करके बाहर निकाल लिया है। एक बोल में इनको मैं ट्रांसफ़र करूँगी और साइड में रख लूँगी। इसके बाद नेक्स्ट स्टेप होगा हमारी ग्रेवी की तैयारी का, क्योंकि ये बॉल्स अब ग्रेवी में जाएंगी। ये डिश बहुत बहुत टेस्टी लगती है और बहुत आसानी से बन जाती है, ज़्यादा टाइम भी नहीं लेती है बनने में। तो इस तरह से इसको बनाएं। मैंने दो टेबल स्पून ऑयल डाला है पैन में और ये कुछ मसाले हैं, ज़ीरा है, लौंग है, काली मिर्च है, तेज़पात है और आपका बड़ी इलायची है, एक सूखी लाल मिर्च है, उसके बीज निकाल दें, और ये ग्रीन चिली और जिंजर और गार्लिक का जो क्रश किया हुआ मसाला था वो डाल दिया है।
अब इसकी रॉ स्मेल निकलने तक इसको पहले अच्छे से भून लेंगे। जैसे इसका कलर चेंज हो जाएगा फिर उसके बाद इसमें थोड़ी सी चॉप्ड अनियन डाल देनी है। जो हमने डो के लिए थोड़ी प्रिपेयर की थी उसी में से थोड़ी सी बचा लेनी है, तो मैंने उसी में से बचाई थी और बस इसको इसमें डाल देना। इसको भी ट्रांसलूसेंट करना है, इसका कलर बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है। तो इस तरह से इसको भून लीजिए। जब थोड़ी सी लगे कि ये थोड़ी ट्रांसलूसेंट हो गई है, पिंक हो गई है, फिर हम इसमें जो हमने टोमेटो और अनियन का पेस्ट बनाया था उसको ऐड कर देना है। अब इसको अच्छे से भून लेना है चलाते हुए पैन में, और ये थोड़ी देर तीन चार मिनट ही लेगा और ये भुन जाएगा। उसके बाद जब ये थोड़ा सा भुन जाएगा, हमारे पास कुछ मसाले हैं, पाउडर्ड मसाले जो वो जाएंगे इसमें, वो इस तरह से हैं। इसमें कश्मीरी लाल मिर्च है, Garam Masala है, भुना ज़ीरा है, saunf है, नॉर्मल Red Chilli Powder है, धनिया पाउडर है, हल्दी है और आ, ये नमक है। ये सारे मसाले इसमें ऐड हो जाएंगे और इसके बाद अब मसाले को बहुत अच्छे से भूनना है। सारी डिटेल्स मसाले की मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी, तो आप प्लीज़ वहाँ से भी देख लें। अगर आपको कोई डाउट है या कोई आ, किसी तरह की क्वेरी है तो वहाँ से भी आपको मिल जाएगा। थोड़ा धनिया पत्ता ज़रूर बीच में ऐड करें चॉप किया हुआ फ्लेवर्स के लिए। और उसके बाद इसको ढक के इसको जब तक इसका ऑयल रिलीज़ हो तब तक इसको पका लीजिए। तो 10 से 12 मिनट लग जाएंगे। इसको अच्छे से भून लीजिए, ये बहुत ज़रूरी है। ग्रेवी जितनी भुनेगी वो उतनी अच्छी बनेगी। तो इसकी कंसिस्टेंसी हम तभी इसको मेंटेन करेंगे, तभी इसको एडजस्ट करेंगे जब ये हमारा मसाला भुन जाएगा। और जब हमें लगेगा ऑयल रिलीज़ हो गया है, मसाला अच्छे से भुन गया है, तो बस उसके बाद हमने इसमें डेढ़ दो कप पानी ऐड कर देना है। और अब इसके बाद हमें इसको बहुत अच्छे से थोड़ा सा कुक कर लेना है। तो कवर करके इस पे बॉयल आने तक हम पकाएंगे, लेकिन उससे पहले थोड़ा सा धनिया पत्ता और इसमें कसूरी मेथी, उसको मैंने ड्राई रोस्ट किया है लीव्स को, क्योंकि ये सील जाती है रखने पे थोड़ा। उसके बाद बहुत फाइन पाउडर बन जाता है। इसको हैंड्स की हेल्प से क्रश करके हथेली से रगड़ के इसमें डाल दें। तो इस तरह से ये जो है हमारी ग्रेवी बिल्कुल तैयार है। अब इसको ढक के मैं तब तक पकाऊंगी जब तक ये एकदम स्मूथ हो जाए और पानी जो है वो ग्रेवी में मिक्स हो जाए, अलग-अलग सा ना हो, क्योंकि जितनी स्मूथ ग्रेवी होगी उतनी ही हमारी सब्ज़ी टेस्टी बनेगी। अब ये जो बॉल्स मैंने कोफ्ते बनाए थे paneer के और आलू के, इसको मैं इसमें डाल दूँगी। अब ये तो कम्प्लीटली कुकड है, बहुत ज़्यादा हमें पकाने की ज़रूरत नहीं है, तो इसलिए बस इसको डाल के एक दो मिनट में ढक के रखूँगी ताकि ये अच्छे से सारे फ्लेवर्स और मसाले एब्जॉर्ब कर लें, और हल्के से इनको चलाते हुए ढक के रख दूँगी। अब ये हमारी ऑलमोस्ट सब्ज़ी तैयार हो गई है। देखिए कितना प्यारा कलर आया है, देखने में इतनी टेम्पटिंग लग रही है और खाने में भी बहुत बहुत टेस्टी थी। अब आप बनाएंगे तो आपको पता चलेगा, तो आप एक बार ज़रूर ट्राई करें इस रेसिपी को। ये क्विक भी है और एकदम शाही है, एकदम मुगलई टेस्ट इसका, स्मोकी फ्लेवर इसमें है और paneer की सॉफ्टनेस, और बच्चे भी बड़े भी सब शौक से खाते हैं। इसको आप चावल से खाएं, रोटी से खाएं, नान से खाएं, स्नैक्स की तरह खाएं, खाली उसको बॉल्स को सेक करके कोफ्ते की। तो इसको दो तीन तरीके से आप यूज़ कर सकते हैं, खा सकते हैं। और मैं इसकी प्लेटिंग कर देती हूँ। प्लेटिंग में भी बस आप गार्निश में इसमें थोड़ा बहुत धनिया पत्ता और ये सब डाल करके इसको गार्निश कर लीजिए और ये बहुत टेस्टी लगती है। इसको ज़रूर ट्राई करें और अगर कोई क्वेरी है तो मुझसे ज़रूर पूछें। तो सब्ज़ी का कलर देखें, टेक्सचर देखें, इसकी ग्रेवी की स्मूथनेस देखें, हर चीज़ कितनी औसम है और ज़बरदस्त है। और इसका इवन मैं आपको सॉफ्टनेस भी दिखा देती हूँ कट करके। देखिए अंदर तक इसमें मसाले एब्जॉर्ब हो गए हैं और ये बहुत बहुत टेस्टी है। तो उम्मीद करती हूँ आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगी होगी। फिर मिलती हूँ आपसे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना बहुत सा ख्याल रखें। Thanks for watching the video. Bye bye.